हेलो दोस्तों, Paisanomics में आपका स्वागत है और आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि rising three method of candlestick क्या है। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो इसके पहले अगर आपने ज़ीरोधा में डीमैट trading अकाउंट ओपन नहीं किया हुआ है तो इसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन की है, वहाँ से आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इसके पहले रैशनल क्या है वो हम समझ लेते हैं। जो है rising three method of candlestick. सब ये जब मार्केट अप ट्रेंड चलता है, ओके, तो अप ट्रेंड वो सीधा सीधा मार्केट अपसाइड नहीं जाता है, उसमें छोटे छोटे करेक्शन आते हैं जिसे हम कहते हैं प्रॉफिट बुकिंग। ओके, ये प्रॉफिट बुकिंग बीच में आती ही है और वो ज़रूरी है हेल्दी मार्केट के लिए। जैसे अभी बजाज ऑटो का चार्ट मैंने सामने लगाया हुआ है स्क्रीन के ऊपर और उसकी डेली चार्ट में लगा हूँ आपको, तो दिखेगा कि यहाँ से जो रैली चल रही है 2800 से लेके 3500, इसमें देखिए अगर आपको थोड़ा सा इजीली ये करना है काम तो मैं प्रेफर करूँगा आपको कि ये लाइन चार्ट आप यूज़ करिए तो जल्दी पता चलेगा। तो यहाँ पे देखिए ये जो करेक्शंस आ रहे हैं छोटे, यहाँ पे जो करेक्शंस है, ओके, तो इनमें ही आपके वो पैटर्न्स वहाँ पे मौजूद होते हैं, तो थोड़ा सा आपको ईजी हो जाता है। ठीक है, अभी मैं इसको कर देता हूँ candlestick, दो जगह हमें इसको देखना है, तो candlestick मैंने क्लिक किया और अभी इसमें मुझे जो मेरे पैटर्न्स है वो मुझे देखने हैं। कंटिन्यूएशन थ्री जो you know falling candles मुझे देखनी पड़ती है। राइजिंग मेथड में फॉलिंग कैंडल्स मतलब ये होता है करेक्शन, मतलब ये होती है प्रॉफिट बुकिंग। जब ये प्रॉफिट बुकिंग कंप्लीट होगी और वापस पहले वाला जो पॉइंट है रेजिस्टेंस पॉइंट, ये जब क्रॉस करेगा तब वहाँ से ये बाय कॉल शुरू होती है। तो चलिए देखते हैं चार्ट्स पे कैसे दिखते हैं। तो यहाँ पे हम बजाज ऑटो का वन मंथ चार्ट लगाते हैं, क्योंकि ये जो पैटर्न्स है ये आपको ढूँढने पड़ते हैं और अगर आप इसका स्कैनर बनाते हो तो सबसे बहुत ईजी आपको होगा। तो यहाँ पे देखिए मुझे यहाँ पे एक पैट वो मिला है पैटर्न, तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए फर्स्ट कैंडल, सेकंड और थर्ड, ये देखिए यहाँ पे ये तीनों कैंडल मुझे मिल चुकी है। पहली वाली भी ग्रीन कैंडल है तो इसका हाई के ऊपर मैं बाय करूँगा और नीचे का जो है वो मेरा होगा स्टॉप लॉस। ओके, तो यहाँ पे देखिए बाय ब्रेकआउट जैसे आया 3150 के नियर अबाउट ये ब्रेकआउट आया हुआ है और अभी रेट 3500 के ऊपर है, मतलब 10% अपसाइड ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो इस तरीके से आपको जो है रैली मिलती है और आपकी रिस्क के हिसाब से आपके स्टॉप लॉस जो है, आपके स्टॉप लॉस भी आपको यहाँ पे पता चलेंगे, क्योंकि इसका जो कंफर्मेशन है आपको कैसे लेना है वापस मैं आपको समझा देता हूँ। ये जो पहली ग्रीन कैंडल है इसका हाई ब्रेक होने के बाद ही आपको बाय करना है। ओके, अगर ये नीचे चला जाता है तो फिर यहाँ पे आपको ट्रेड बाय का नहीं लेना है, क्योंकि ये rising three method of candlestick है जिसमें राइजिंग कैंडल्स होती है और ये जो होता है ये करेक्शन होता है। तो एक करेक्शन के बाद मतलब प्रॉफिट बुकिंग खत्म होने के बाद आप रैली कंटिन्यू करते हो। और कोई चार्ट्स है उसमें हम ये चेक करते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे मैंने एच डी एफ सी बैंक का वन आवरली चार्ट लगाया हुआ है और ये वन आवरली चार्ट पे ये जो पैटर्न है बहुत ही क्लियरली दिख रहा है। देखिए यहाँ पे ग्रीन कैंडल बना है और ये करेक्शन आया हुआ है यहाँ पे और वापस ये ग्रीन कैंडल का हाई यहाँ पे क्रॉस किया है तो 1395 का ये क्रॉस ओवर मतलब ब्रेकआउट अपसाइड आया हुआ है और स्टॉप लॉस बहुत ही छोटा है, thirteen hundred something seventy seventy five seventy five का आप स्टॉप लॉस पकड़ सकते हो सेफर साइड यहाँ पे। तो 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस है यहाँ पे और अपसाइड अगर देखेंगे तो इसने हाई बनाया है 1440 का, मतलब 50 पॉइंट्स की रैली आराम से वहाँ पे मिली हुई है। तो रिस्क रिवॉर्ड भी अच्छा है, वन इस टू टू है और उससे ज़्यादा भी रिस्क रिवॉर्ड इसमें दिख रहा है आपको। तो इस तरीके से आप ये जो rising method of the three candlestick है इसको आप यूज़ कर सकते हो और अच्छा खासा मुनाफा मार्केट से ले सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आपको वीडियो अगर अच्छा लगा है तो ये वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you so much.